नमस्कार दोस्तों, BN न्यूज पर आपका स्वागत है। आज मैं बात करने वाला हूं भारत के पूर्व प्रधानमंत्री श्री ATALBIHARI BAJPAI के बारे में। उनकी जितनी चर्चा की जाए उतनी कम होगी। भारत के युग पुरुष, स्वतंत्र भारत के सबसे ज़्यादा पॉपुलर प्रधानमंत्री, जिनका राजनीति में कहा जाता है कि एक भी दुश्मन नहीं थी, कोई उनसे नफरत करने वाला नहीं था। आज मैं उनकी बात करने वाला हूं, उनके जीवन के बारे में जानने वाला हूं। तो आए अब बात करते हैं उनके जीवन के बारे में। उनका जन्म 24 दिसंबर 1924 को GWALIYOR में हुआ था। उनके पिता का नाम कृष्णा वाजपेयी और माता का नाम भी कृष्णा वाजपेयी था। उनके पिता एक स्कूल टीचर थे और साथ ही साथ कवि भी थे। यही कवि का प्रभाव, उनके पिता का जो कवि थे उनका प्रभाव बालक अटल पर भी पड़ा और वो भी शुरू से ही अच्छी कविता लिखने लगे। कविता में उनका ज़बरदस्त इंटरेस्ट बढ़ गया और धीरे-धीरे वे बहुत लिखने पढ़ने लगे। उनकी शिक्षा शुरुआत, शुरुआती शिक्षा उनकी GWALIYOR में हुई। उसके बाद उन्होंने उच्च शिक्षा गोरखपुर विश्वविद्यालय से की। बाद में वे RSS के प्रचारक हो गए और पहली बार लोकसभा का चुनाव उन्होंने दूसरी, अ, उन्नीस सौ सत्तावन में जीता था। और जब वह पहली बार लोकसभा में भाषण दिए तो तत्कालीन प्रधानमंत्री श्री जवाहरलाल नेहरू ने कहा था कि ये लड़का एक दिन जरूर भारत का प्रधानमंत्री बनेगा। और वह इतनी, उनकी जो भाषण देने की क्षमता इतनी ज़बरदस्त थी कि जो भी लोग उनके साथ रहते थे वो उनके फैन हो जाते थे। और वही बालक धीरे-धीरे करता हुआ, अ, 1977 में पहली बार, अ, विदेश मंत्री बना, जब मोरारजी देसाई की सरकार बनी थी। उसके बाद फिर 1980 में उन्होंने लाल कृष्ण आडवाणी और भैरव सिंह शेखावत के साथ मिलकर भारतीय जनता पार्टी का गठन किया। वो भारत-, भारतीय जनता पार्टी जो 1980 में जिसका गठन ही हुआ था, 1984 में पहली बार लोकसभा की चुनाव लड़ा और जिसमें वो सिर्फ 2 सीट जीत पाई। और फिर वहां से आडवाणी जी और अटल जी मिलकर 1996 में वहां सत्ता की डगर तक ले आए। 1996 में वाजपेयी जी सिर्फ 13 दिन के लिए प्रधानमंत्री बने, फिर उन्नीस सौ अंठानवे में 13 महीने के लिए बने, फिर 1999 में वे लगातार 5 साल तक रहे। उन्होंने उस 5 साल में न जाने कितने काम किए, पोखरण परमाणु से लेके, अ, करगिल युद्ध तक। किसी को ऐसा विश्वास नहीं था कि दो हज़ार चौदह, अ, सॉरी, 2004 में जब चुनाव होगी तो उसमें, उम, वो हार जाएंगे। सभी मीडिया हाउस, सभी ओपिनियन पोल में ये कहा जाता था कि ATALBIHARI BAJPAI पूर्ण बहुमत के साथ आ रहे हैं। लेकिन ऐसा क्या हुआ, 2004 में उनकी पार्टी बुरी तरह से लोकसभा के चुनाव हार गई और उसके बाद अटल जी ने संन्यास ही ले लिया राजनीति से। तो आज एक ऐसा शख्स जिसका कोई दुश्मन नहीं था, अटल जी एक ऐसे नेता थे जिन्होंने उनकी वाक्पटुता, उनकी कविता एक ऐसी छाप छोड़ देती थी दर्शकों पर, श्रोताओं पर, जो उनका, जो भी उनका एक बार कविता सुनता था उनका फैन हो जाता था। ऐसे अटल जी को आज उनकी जीवन, आज उनकी जन्मदिन पर हम याद करते हैं और ये आपके बीच उनका जीवन लाए हैं। बहुत ही कम समय में मैं थोड़ी सी कोशिश किया हूँ और फिर हम आगे कोशिश करेंगे कि कभी।